हिंदी की मनोरंजक कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। आज सुनिए पेशे से डॉक्टर लेकिन दिल से लेखक डॉक्टर संगीता झा जी की लिखी हुई कहानी तीतरी। तो शुरू करें कहानी। सचमुच ये तीतरी ही है, तितली नहीं। बचपन से दिमाग में भरी हुई चीज़ें आसानी से दिमाग से निकलती नहीं हैं। बचपन में अम्मा कहती थी, नए कपड़े सिर्फ बुधवार, गुरुवार या शुक्रवार को ही पहनना चाहिए, क्योंकि शनि जारे रवि फारे सोम करे उदास मंगल जी से मारे। इसका मतलब अगर शनिवार को नए कपड़े पहने तो जलने का डर रहता है, रविवार को फटने का, सोमवार उदास कर देता है और मंगलवार मानो मन को ही ख़त्म कर देता है। बचपन से लेकर आज तक भी यही फार्मूला अपनाती आ रही हूँ। ठीक उसी तरह दादी कहती थी, तीतरा बेटा राज कराए, तीतरी बेटी भीख मंगाए, जिसका अर्थ था तीन बहनों के बाद होने वाला तीतरा और तीन भाइयों के बाद होने वाली तीतरी बेटी कहलाती है। इस तरह और भी कई चीज़ें बेटों को लेकर थीं, जैसे एक आँख आँख नहीं या फिर एक बैल बैल नहीं, दोनों की जोड़ी ज़रूरी है। दो बैलों की जोड़ी बनाने के चक्कर में कईयों के चार बेटियां हो जाती थीं। हमारे घर पर ऐसा नहीं था, क्योंकि एक तो अम्मा पढ़ी लिखी थी, दूसरा भैया के तुरंत बाद मैं पैदा हो गई। हम दोनों ही ऑपरेशन से पैदा हुए थे, इससे अम्मा ने फैमिली प्लानिंग का ऑपरेशन भी करवा लिया था। बहुत बड़े तक मैं समझती थी कि परियां ही घर पर बच्चे छोड़ जाती हैं। कभी कुछ प्रश्न भी दिमाग में आते तो अम्मा फट से अपने पेट में चीरे का निशान दिखा मेरी जन्म स्थली भी मुझे दिखा देती। जो बच्चे अंग्रेजी मीडियम वाले थे उनके अनुसार स्टॉर्क या सारस ये काम करते थे। खैर, तीतरी की बात करते करते हम कहाँ आ गए। हमारे एक पड़ोसी थे खरे अंकल और आंटी। उनकी छोटी बेटी नीता मेरी सहेली थी और बड़ी दीदी मीता हमसे तीन साल बड़ी थी और उनके यहाँ दादी भी साथ रहती थी। इससे बेटे की आस बनी हुई थी। नीता मेरी सहेली ज़रूर थी, पर वो पूरा परिवार बड़ा सीक्रेटिव था। क्या मजाल कि उनके घर की कोई बात भी हमें पता चल जाए। एक दिन मैं और नीता खेल रहे थे, तभी अचानक एक बच्चे के रोने की आवाज़ आई। मैंने अपनी जासूस बुद्धि का इस्तेमाल कर ये जानने की कोशिश की कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। नीता ने धीरे से बताया कि उसकी मम्मी ने तीन महीने पहले एक बच्ची को जन्म दिया है। मैंने पूछा, हाय राम, परियां तुम्हारे घर आईं? हम लोग भी ना फूटे नसीब, काश हमारे यहाँ भी आती। वे बेचारी चुप रही, क्योंकि उसके यहाँ तो तीसरी बेटी का मातम पसरा था। उसकी दादी ही बड़ी खुश थी कि बेटी हो गई, इसके बाद जो बेटा आएगा वो तीसरा बेटा होगा और उन सब लोगों को राज कराएगा। मैंने छोटी बच्ची से मिलने की इच्छा जाहिर की। वो चुपके से मुझे अंदर ले गई। घर पर सब उस पर चिल्लाने लगे और बच्ची को छिपा दिया। मेरे पूछने पर उसकी दीदी ने जवाब दिया, अरे परी वापस ले गई।
तब मैं और नीता दोनों दस साल के थे। उन दिनों भी अमूमन दस साल के अंतराल के बाद किसी के बच्चे नहीं होते थे, अगर बधाई हो मूवी जैसा कोई वाकया ना हो। जब मैंने घर आकर परियों के बेबी देने और वापस ले जाने वाली बात बताई तो सब हंसने लगे। माँ ने पापा से कहा, अभी एक महीने पहले तो मिसेस खरे को देखा था, कहीं से नहीं लगा कुछ? मैंने बताया, परियों ने तीन महीने पहले बेबी रखा था। धीरे धीरे बात पूरे मोहल्ले में बिजली की तरह फैल गई और बेचारे अंकल आंटी हंसी का पात्र बन गए। लेकिन उस परिवार, खासकर दादी को तो एक और बच्चे की आस थी, वो भी तीतरा बेटा। तीन साल बाद मोहित का जन्म हुआ। अब हम सब बच्चे परी कथा से बाहर आ गए थे। इससे हमें मालूम चल गया था कि ना तो परियां और ना ही सारस बच्चे लाते हैं, बल्कि बच्चे आने का तरीका कुछ अलग ही होता है। मीता दी तो जैसे छोटे भाई बहन जिन्हें हम तीतरी तीतरा बुलाते थे कि माँ बन चुकी थी। घर पर उनका और लाडले बेटे तीतरा का ही राज चलता था। मेरी सहेली नीता और रीता यानी तीतरी बेचारी घर के सारे काम करते, खासकर तीतरी तो ज़्यादा किसी से मिलती भी नहीं थी। अम्मा बार बार समझाती कि वो तीतरी नहीं है, जो तीन बेटों के बाद पैदा होती है उसे तीतरी कहते हैं। तुम लोग भी ना बेकार में। हाँ बेटा ज़रूर तीतरा है, तीन बेटियों के बाद पैदा हुआ है, देखना राज कराएगा अपने माँ बाप को। मैं तब तेरह साल की हो गई थी और भैया चौदह के, यानी थोड़ी समझ आ चुकी थी। हमने भी अम्मा की चुटकी ली, कहीं आप भी तो राज करने की नहीं सोच रही हो? अम्मा ने हमें डांटा। थोड़ा पढ़ लिख लिया तो क्या माँ बाप की इज्जत करना भी भूल गए? माँ से क्या इस तरह छेड़खानी की जाती है? समय बीतता जा रहा था। हम सब अपने भविष्य की प्लानिंग यानी क्या बना जाए में लग गए थे। तीतरी दिमाग से पूरी उतर गई थी। वैसे भी बेचारी खरे अंकल की बेटी कम नौकरानी ज़्यादा दिखती थी। अम्मा हॉस्टल से छुट्टियों पर घर आने पर बताती थी कि मोहित यानी खरे साहब का बेटा लाड़ प्यार में बहुत बिगड़ गया है और मीता और नीता की शादी में तो जैसे उनका दीवाला ही निकल गया है। खरे आंटी बीमारी रहती हैं और बाहर और घर का सारा काम रीता ही करती है। इतना काम करने के बाद भी पढ़ाई लिखाई में काफ़ी अच्छी है। बेचारी तीतरी अपने अंदर एक तूफान लिए चलती थी। एक बार तो मुझसे कुछ पूछने भी आई थी। मैंने उसके सुंदर और मासूम चेहरे से ज़्यादा उसके फटे कुर्ते पर नज़र डाली। उसके बारहवीं में बड़े अच्छे नंबर आए, पर उसने इसी शहर में बीएससी ज्वाइन कर ली। उसके बाद भी एक आध बार मुझे वो आते जाते दिखी भी, पर मैंने उसे घास ही नहीं डाली। मेरी मेडिकल की पढ़ाई चल रही थी और भाई डॉक्टर बन आगे की पढ़ाई के लिए अमेरिका चला गया था। एक दिन खरे अंकल अपनी सारी रिपोर्ट ले अपनी छोटी बेटी के साथ घर मुझे दिखाने आए। रिपोर्ट दिखाने के बाद तीतरी यानी रीता का हाथ पकड़कर बोले, याद है तुम्हें, मैं और तुम्हारी आंटी इसके जन्म पर रोए थे, और तो और हमने इसके जन्म की सूचना भी किसी को नहीं दी थी, लेकिन आज ये हमारे बुढ़ापे की लाठी है। मेरी दवाइयाँ, मेरा खाना और अपनी पढ़ाई सब साथ साथ करती है। घर के खर्चे में भी छोटे बच्चों की ट्यूशन लेकर पूरे कर रही है। बोलते बोलते बेचारे अंकल रोने लगे थे। उस दिन मेरे दिल ने भी मुझे धिक्कारा कि मैंने भी ना बेचारी के दर्द को बढ़ाया ही था।
उसके बाद कभी मुलाकात ही नहीं हुई। मेरी शादी में अंकल आंटी नहीं आ पाए। मैंने भी अपनी मसरूफियत में कभी अपने पड़ोसियों की कैफियत नहीं ली। आज मेरी बेटियां भी बड़ी हो गई हैं। मैं कभी कभी अपने बचपन की बातों के साथ तीतरी का जिक्र करना नहीं भूलती। वे लोग भी जानना चाहते थे कि तीतरे बेटे ने माँ बाप की ज़िंदगी बदली या नहीं। मैंने उन्हें बताया कि मेरी पढ़ाई के बीच ही अम्मा पापा ने वो कंपनी का घर छोड़ दिया, इसलिए मुझे कुछ भी नहीं मालूम कि उन लोगों के साथ क्या हुआ। कई बार फेसबुक में भी मीता दी और नीता को ढूंढने की कोशिश की, पर निराशा ही हाथ लगी। मैं भी अब शहर की बड़ी डॉक्टर बन चुकी थी। दोनों बेटियां भी डॉक्टरी पढ़ रही थीं। एक बार मजाक मजाक में मेरी बड़ी बेटी ने पूछा, मॉम आपको भी तो कहीं तीतरा बेटा नहीं चाहिए था, राज करती हैं आप महारानी बनकर। एक दिन मुझे सेक्रेटरीट से चीफ सेक्रेटरी के पीए का फ़ोन आया कि उसके बॉस की वाइफ मुझसे कंसल्ट करना चाहती हैं, कुछ गाइनेक प्रॉब्लम है। दूसरे दिन लाल बत्ती वाली गाड़ी में एक बड़ी एलिगेंट गोल्डन चश्मा लगाए एक प्यारी सी महिला आई। उनके साथ दो एस्कॉर्ट भी थे। पूरे शहर में मिसेस सिन्हा के एलिगेंस की चर्चा थी। मैंने तो सिर्फ अब तक सुना था, पहली बार मिल रही थी। उसके आते के साथ ही हवा में एक महीन खुशबू सी आई। हमारी आंखें टकराईं, बीते समय की एक पहचान हवा में उभर आई। मैं जहाँ शुक्ला से पांडे हो गई थी, वहीं वो भी खरे से सिन्हा। अतीत हम में कुछ बाकी ही नहीं रहा था। जहाँ मैं चिल्लाई तीतरी, उसने जवाब दिया, हाँ दी आपकी तीतरी। अपनी उस हाई प्रोफाइल एलिगेंट मरीज को मैंने जम के गले लगा लिया। मैंने दोनों बेटियों को बुला लिया और फिर रीता मैम यानी मेरी तीतरी ने हमें पूरी कथा सुनाई। बेटियों ने भी मेरे मुंह से तीतरी नाम सुना था, इसलिए उन्हें भी मेरे बचपन से मिल अच्छा ही लगने वाला था। रीता यानी तीतरी ने बताया कि खरे साहब के प्यार ने तीतरे को पूरी तरह से नकारा और आवारा बना दिया था। दोनों बड़ी बहनें अपने ससुराल की परेशानियों में उलझ गईं। रीता यानी हमारी तीतरी के ट्यूशन और खरे साहब की पेंशन की वजह से किसी तरह घर चल रहा था। रीता के विवाह की तो वो सोच भी नहीं सकते थे। रीता अविनाश की छोटी बहन को मैथ्स पढ़ाती थी और उस समय श्रीमान अविनाश सिन्हा जी यूपीएससी की तैयारी कर रहे थे और रीता ने साइंस सब्जेक्ट्स पढ़ने में उनकी जी जान से मदद की और उसी दौरान दोनों करीब आ गए। फिर क्या था, आगे की कहानी सामने थी। और तो और अंकल आंटी के दिन भी तीतरी नहीं बदले। रीता की बात सुन सारा बचपन आंखों के सामने घूम गया। कहाँ उसे हम तीतरी कहकर उसकी हंसी उड़ाते थे और उसने तो मानो सबको मात दे दी। जिस बेटे से राज कराने की उम्मीद थी वो भी तीतरी के ही रहमो करम पर था। काश उसकी दादी मेरी दादी आज होती तो शायद समझ पाती कि उनकी कुछ मान्यताएं गलत भी होती हैं। तीतरी के जाने के बाद भी कमरा उसकी भीनी भीनी खुशबू से महक रहा था और मेरे ज्ञान चक्षु मुझे धिक्कार रहे थे। काश मैंने उसे तीतरी तीतरी बुला नकारा ना होता। अभी आप सुन रहे थे अंधविश्वासों पर करारी चोट करने वाली डॉक्टर संगीता झा जी की लिखी हुई कहानी तीतरी। आपको कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। कल मिलेंगे फिर किसी उम्दा कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो।